हाय गाइज, आपके हमारे इस channel chemical engineering Adda channel पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे manufacturing process of sodium hydroxide. Sodium hydroxide कैसे बनाया जाता है। तो गाइज कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। इसका केमिकल नेम Sodium hydroxide है, कॉमन नेम कास्टिक सोडा है, मॉलिक्यूलर वेट 40 होता है। और गाइज कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज़ भी हैं, जैसे इसका कलर क्या होता है, वाइट होता है। इसका टेस्ट क्या होता है, बीटर मीन्स कड़वा होता है गाइज। और जो ये सॉल्युबिलिटी मीन्स किस चीज़ में ये घुल जाए, तो मीन्स वाटर में ये ज़्यादा हाईली सॉल्युबल होता है और एल्कोहल में बहुत कम सॉल्युबल होता है। इसका बॉइलिंग पॉइंट 1390 डिग्री सेल्सियस, मेल्टिंग पॉइंट 318 डिग्री सेल्सियस। और यूज क्या है गाइज, इसका सोप बनाने व डिटर्जेंट बनाने में इसका यूज होता है। रेयान के जो फाइबर के कपड़े आते हैं गाइज, उसको बनाने में भी इसका यूज होता है। पेपर मैन्युफैक्चर करने में भी इसका यूज होता है। और गाइज ये रिएक्शन जो है ये जानना इंपॉर्टेंट है गाइज। जब Sodium chloride जल से रिएक्शन करता है और इलेक्ट्रोलाइट के प्रेजेंस में, तो sodium hydroxide plus chlorine plus hydrogen मिलता है गाइज। तो इसका जो फिगर है और प्रोसेस डिस्क्रिप्शन है वो इंडस्ट्रियल मेथड पे किस प्रकार बनाया जाता है गाइज, जैसा कि आपको फिगर में दिख रहा होगा वो पूरा डिस्क्राइब कर किया जाएगा गाइज। तो सबसे पहले गाइज एक रिएक्टर होता है, रिएक्टर में एक एजिटेटर लगा होता है और इसमें टॉप से brine solution, brine solution guys sodium chloride और जल का मिक्सचर होता है, इसको टॉप से ऐड करते हैं और सोडियम कार्बोनेट टॉप से ऐड करते हैं। गाइज जो brine सोल्यूशन में प्रेजेंस इम्प्योरिटीज होंगी like calcium, magnesium and iron, इन सब इम्प्योरिटीज को सोडियम कार्बोनेट के द्वारा रिमूव किया जाता है। मीन्स गाइज ये sodium carbonate calcium, magnesium, iron के साथ रिएक्शन करके एज ए स्लज नीचे बैठ जाता है और फिर यहाँ से हमें 25 से 28% Sodium hydroxide मिलता है। फिर इस Sodium hydroxide को फिल्टर में देते हैं गाइज। फिल्टर में हम इसमें प्रेजेंस इम्प्योरिटीज़ को रिमूव करते हैं और फिर स्टीम में देते हैं। स्टीम के द्वारा इसका टेम्परेचर मेंटेन किया जाता है और फिर diaphragm सेल में दिया जाता है। Diaphragm सेल के द्वारा गाइज इसमें प्रेजेंस hydrogen और Chlorine को रिमूव किया जाता है, जो गैसेस होती हैं। और फिर इसे मल्टीपल इवोपरेटर गाइज, जो मल्टीपल इवोपरेटर होता है ऐसे ही दो तीन टैंक बने होते हैं और दोनों तीनों टैंक एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। और इवोपरेटर का यूज इसलिए करते हैं गाइज क्योंकि जो इसकी कंसंट्रेशन होता है उसे इंक्रीज करना होता है, तो इसीलिए गाइज इवोपरेटर का यूज करते हैं। जो इवोपरेटर होता है वो जो स्लरी फॉर्म में Sodium hydroxide होता है उसके कंसंट्रेशन को इंक्रीज करता है। और इवोपरेटर का काम भी है गाइज ये किसी भी स्लरी फॉर्म या लिक्विड के कंसंट्रेशन को इंक्रीज करना। तो गाइज इसमें प्रेजेंट सॉल्वेंट को ये रिमूव करता है स्टीम के द्वारा। मीन्स गाइज सॉल्वेंट जो होता है उसे स्टीम में कन्वर्ट करके रिमूव करता है। और फिर गाइज यहाँ पे 50% के अमाउंट में Sodium hydroxide प्राप्त होता है। और गाइज कुछ परसेंट इसमें साल्ट भी हो रहता है। तो हमें प्योर Sodium hydroxide प्राप्त करने के लिए फिर सेंट्रीफ्यूग में देते हैं, जहाँ पे गाइज साल्ट और Sodium hydroxide दोनों सेपरेट होते हैं। और फिर स्लरी फॉर्म में ये साल्ट सेचुरेशन टैंक में आते हैं। मीन्स गाइज ये रिएक्टर टाइप होता है, इसमें एक एजिटेटर लगा होता है और इसमें जब Sodium hydroxide का स्लरी आ, आता है तो इसमें टॉप से brine solution add किया जाता है और फिर इसे फिल्टर टैंक में देते हैं। गाइज यहाँ फिल्टर टैंक में इसके द्वारा इसमें जो Sodium hydroxide यहाँ मिला उसमें प्रेजेंस इम्प्योरिटीज़ को रिमूव किया जाता है और फिर इसे फीड टैंक में स्टोर किया जाता है। फीड टैंक का काम होता है गाइज इसको स्टोर करना Sodium hydroxide को, और फिर इसे mercury सेल में दिया जाता है। गाइज mercury सेल जो है वो इस तरह का होता है, इसमें एक एनोड होता है दूसरा cathode. जब इसमें NaCl को ऐड करते हैं तो गाइज जो Sodium होता है वो पॉजिटिव होता है और Chlorine निगेटिव होता है। तो जो Sodium होगा वो cathode पे आएगा और एनोड पे हमारा Chlorine आएगा। तो गाइज यहाँ से जो Chlorine मिलेगा इसे हम इस वाले Chlorine में दे देते हैं। मीन्स गाइज जो टॉप से diaphragm सेल से Chlorine आता है इस प्रोसेस में दे देते हैं और फिर हमारा जो Sodium chloride बचेगा उसे एज ए brine means जो गाइज साल्ट सेचुरेशन टैंक में brine solution के रूप में यूज कर लेते हैं पीना पुनः। और फिर गाइज जो हमारा Sodium hydroxide मिलेगा mercury सेल में, इसमें इसे फिर हम डिन्यूडिंग टावर में देते हैं। डिन्यूडिंग टावर में जब देते हैं गाइस Sodium hydroxide तो इसमें mercury सेल में जाने से इसमें कुछ अमाउंट में mercury मिल जाता है। फिर गाइस इसे रिमूव करने के लिए हम फिल्टर में देते हैं, जहाँ पे हम mercury को रिमूव करते हैं और 70% Sodium hydroxide हमें मिल जाता है। और गाइस जो यहाँ पे Chlorine मिल रहा था, इस Chlorine को हम जल या इसके जल के द्वारा इसका टेम्परेचर मेंटेन करते हैं और फिर इसे ड्रायर में देते हैं। गाइज ड्रायर में इसके इसमें प्रेजेंस मॉइस्चर को रिमूव किया जाता है और फिर इसे लिक्विफाई को, क्योंकि गाइज Chlorine जो होता है वो गैस होता है, तो गैस को हम फिर कंप्रेसर के द्वारा कंप्रेस करते हैं।
क्योंकि गाइज इसका प्रेशर हमें कम करना रहता है जिससे ये लिक्विड फॉर्म में इजीली हो जाए, और फिर इसे हम फ्रेयान रेफ्रिजरेंट्स के द्वारा रेफ्रिजरेंट करते हैं। मीन्स गाइज इसे ठंडा करते हैं जिससे ये लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए। माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस पे इसे फ्रीज किया जाता है जिससे हमें Chlorine इजीली प्राप्त हो जाता है। I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना न भूलें। अगर गाइज आप डिप्लोमा इन केमिकल इंजीनियरिंग के सभी नोट्स पीडीएफ फॉर्म में चाहते हैं तो हमारे telegram channel को ज्वाइन करना न भूलें। telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा। Thank you guys.